इसक्रेन विजिभील है सबको गारृ गो तो हम्हारे जमेट्री के सेक्षिन रेगिया तर उसे कंप्लीट करते हैं इस जमेट्री का पहले टॉपिक है ट्रैंगिल्स ट्रैंगिल के बारे बारे पड़ते हैं तो ट्राइंगल क्या होता है, पॉलिगॉन, पॉलिगॉन कहते हैं, इसी क्लोस्ट फिगर को, with three sides is called a triangle, ऐसी figure जिसकी तीन साइड्स हैं और वो closed figure है, उसकों कहते हैं ट्राइंगल, ट्राइंगल has three vertices, यह vertices कहलाते हैं, a, b, c, these are vertices, three internal angles, यह angle है, इसे short में कभी-कभी हम angle a, angle b, angle c लिख देते हैं, अगर long form में लिखना हो पूरा, तो हम लिखते हैं, angle जैसे c, a, b, यानी c से शुरू किया, a तक आए और फिर b तक, c, a, b, इसको हम लिख सकते हैं, angle a, b, c, तो a से b, then b to c है, जो angle बन लिख देते हैं, और इसको हम कह सकते हैं, angle a, c, b, तो a से c हैं देन बी, यह angle, यह long form है, शॉर्ट में हम ऐसे लिख देते हैं, and three sides, sides यह हैं, a, b, b, c, and c हैं, तो angles हम ऐसे लिख रहे हैं, a, b, c, और length of side जो लिखी होती है, उनको हम short में लिख जाते हैं, small letters में, a, b, c, length of side normally small ऐसे letter से show होगी, और vertices को हम लिखते हैं, capital, letters, तो angle भी क्या हो जाते हैं, vertices के हिसाब से लिखे जाते हैं, capital letters, तो यह triangle है, तीन sides, तीन internal इसके angles, अब यह कभी-कभी word use होंगे, angle opposite to a side, side opposite to an angle, angle opposite to a side, अगर मैं side ले रहा हूँ, a, b, a, b के opposite, कौन सा angle है, angle opposite to a side, a, b, के opposite कौन सा angle है, c, angle c, देखो हम इस तरीखे से करेंगे कि a, b, c की जब बात कर रहा है, तो a के साथ यह angle, a बन, रहा है, b के साथ यह angle, b बन रहा है, कौन सा angle रह गया, जो a और b से connect हूँ है, it is c, a, b के opposite angle होगा, c, ऐसी b, c के opposite कौन सा angle होगा, side bc के opposite कौन से ही है a क्योंकि इस के इस वाले vertices टो angle b यह इदर angle c है तो कौन से angle टेच ली हो रहा a इस तरीफे से हम किसी भी side के opposite angle ऐसी side opposite to an angle angle a के opposite कौन से side है तो एंगल A से एक साइट आ रही है A B और एक है A C कौन सी टच नहीं हो रही है इससे बिल्कुल भी B C B C विल भी अपोज़ट तो है चीक है तो यह वर्ड कॉमनली यूस होंगे एंगल अपोज़ट तो असाइट साइट अपोज़ट तो है मुझे चीक है इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं होगा किलियर हो गया है दोनों वर्ड अगिल अपोज़ट तो है और साइट अपोज़ट तो है किलियर सब को यह सर अब आते टाइपस अफ ट्राइंगल पस टाइप के होता है इकुलेटरल किलिटरल मिल्स जिसकी तीनो साइड्स क्या है एकुल है ऐसे ट्राइंगल जिसमें तीनो साइट्स एकुल होती है इन विच आल थाइट्स तो अगर यह कोई ट्राइवजिन है A, B, C एक लेटरल ट्राइवजन है तो अगर यह 5 cm है तो यह भी 5 cm, यह भी 5 cm, यह भी 5 cm, कीनो साइट ग्ला ग्ला है होगा 60 degree, 60 degree, 60 degree, तो कि तीनों का सम हमेशा क्या रहता है, 180, sum of internal angles of a triangle, हमेशा किसके equal होता है, 180, तो तीनों triangle अगर equal है, तो 66, 60 हो जाएगी, अब आते हैं next, isocellus triangle, isocellus triangle क्या होता है, triangle in which two sides हो, कोई भी two sides equal हो सकती है, तीन में से two sides equal हो करती है, और angle कौन-कौन से equal हो बिल, angle opposite to those two sides will also be equal, तो अगर यह कोई triangle है, ABC, इसमें यह side, AB is equal to AC, तो इनके जो opposite angle है, वो भी equal हो, तो AB side के opposite कौन सा angle है, AB side के opposite? C, इस angle, यह किसके equal होगा, जो AC side के opposite है, कौन से angle equal होगा है, तो अगर AB और AC equal है, तो इसके opposite वाले जो angles हैं, वो भी आपस में क्या होगे? equal. तो आइसोसेलिस triangle में दो side equal होती है, और दो angle equal होती है. तो अगर आइसोसेलिस triangle में हमें एक angle पता है, कोई भी एक angle पता है तीनों में से, तो हम तीनों angles निकाल सकते हैं. जैसे मालो, angle B हमें पता है 50 degree, तो हम यह दोनों angles बता सकते हैं, कितने होगे? angle C और angle A. अगर angle B 50 है, तो angle C भी कितना हो जाएगा? 50. 50. तो angle A कितना हो जाएगा? 50. 80. तो तीनों का sum 180, तो यह दोनों मिलके होगे 100, तो यह जो बचा 80. अगर मालो, angle A है 70 degree, तो angle B और C कितना होगे? 55, 55. तो हमें यह पता है, यह दोनों side equal है, तो यह equal होगे, तो अगर यह x है, तो यह भी क्यों हो जाएगा? और तीसरे angle is 70, तो हमें पता है, x plus x plus 70 degree is 180 degree. तो 2x is equal to 110 degree, तो x is equal to 55. तो यह भी 55 और यह भी 50. तो कोई भी isosanistre angle में अगर हमें एक angle पता है, तो हम बाती सारे angle में काते हैं. और तीसरे type का angle है, scale in triangle. Scale in में क्या होता है? All three sides are of distinct length. अतलब all three sides are different. तो all sides are different. तो जब side अलग है, तो angles भी क्या होगे? अलग है. अगर side equal होगी है, तो angle भी equal हो जाते हैं. और अगर side equal होगी है, तो angle भी equal हो जाते हैं. तो जब side सारी अलग-अलग है, तो angles भी क्या रहेंगे? सब अलग होगी है. तो scale in triangle में तीनो side की length भी different होती है और तीनो angles की values भी different होती है. आईसोसेल इसमें दो side equal होती है, तो दो angle equal हो जाते हैं. इकुलेटरल में तीनो side equal होती है, तो तीनो angles आपस में equal होती है. चिक यह तीन टाइप के हमारे triangle है. नेक्स्ट जो theorem है, sum of all interior angle of a triangle is 180. किसी भी triangle के तीनो angle का sum हमेशा क्या होता है? interior बतलब अंदर वाले angle. उसका sum हमेशा क्या होता है? 180. अब जैसे छोटा सा question है, inner triangle ABC, measure of angle A is 64. तो हमेशा क्या है, triangle A is 64. यह 64 degree का है. internal angle bisector. अंदर बाइसेक्टर means? अंदर बाइसेक्टर क्या होती है? इंगल bisector भी सेक्टर क्या है? इंगल बाइसेक्टर बीसेक्टर में रूटा है? अंदर बाइसेक्टर में अब बाइसेक्टर में और क्या होती है? equal, equal two parts में divide करने को कहते हैं bisect intersect होता है कहीं cut करना bisect में इस तरीके से cut करना कि दोनों equal parts तो angle bisector यानि internal जो angle है B and C के इसके angle bisector कहां पर intersect करते हैं यानि ये जो angle B है इसको दो part में divide कर रहा है angle C है इसे एक दो part में divide कर रहा है और ये दोनों जहां meet कर रहा है that is point D तो बताओ find the measure of angle B D C ये angle कुछ आ यानि ये bisector ये bisector जिस point पर मिले इस इस point B तो कह रहा है इसकी value कितने होगी B D C B से चले deeper और D से C यानि ये angle ये कितने का होगा हमें given क्या है ये angle given है this is 64 कैसे होगा ये कोश्चन इस triangle को अगर हम देखे A triangle B D C छोटे वाले triangle इस triangle को अगर हम देखे तो इसके तीन angle कौन कौन से है एक तो angle B का half है क्योंकि angle by sector है नहीं है ये half angle है यानि की angle B by 2 और ये angle कितना है C by 2 plus ये angle B D C इन तीनों का सम कितना होगा 180 180 वह इस वाले triangle को बात करना है ये B से half divide होके आया angle ये C से divide होके आया angle C by 2 angle B by 2 और ये angle कीनों का सम 180 डिग्री ये आगे question 1 अब angle B by 2 और C by 2 की value निकाल दिया है तो इस बड़े वाले triangle में अगर हम देखें तो angle A plus angle B plus angle C की value कितना है 180 पूरा पूरा angle की angle A आपको दे रहा था था question में 64 डिग्री तो B plus C कितना हो गया अगे 180 minus 64 angle B plus angle C is equal to 6 116 तो B by 2 और C by 2 कितना हो जाएगा तो उसे divide कर दो 116 by 2 कितना हो गया 58 ये हो जाएगा ये value इसके अंदर put कर तो angle B by 2 plus angle C by 2 कि value हो गया 58 तो 58 plus angle B to C is equal to 180 degree angle B to C is equal to 180 minus 58 हो जाएगा ये answer फिर हमने क्या कर दो triangle में sum of triangle कर लगा है एक में अप आप अप एंगल थे और C उसके साथ B अब ये छोटी सी एक लोरम है अगर हमें कभी भी सम आफ ऑल इंटीर एंगल इंटीर एंगल के लिए एंटीर एंगल के लिए एंटीर एंगल के लिए न की वेल्यू क्या हो जाएगी कैसा और पासुषिय एंटीर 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 इसमान एंटीर एंटीर एंटी टीडिव और N की जगा हम रख देंगे 4, 4-2 into 180 इतना हो जाएगा 3 पेंटागन की बात करें तो पेंटागन के लिए N की वेल्यू क्या हो जाएगी 5 तो sum of all interior angle हो जाएगा 5-2 into 180 3 into 180 यानी की 5 for 180 रेगुलर हेग्जगन की बात करें तो हेग्जगन का sum of all interior angle कितना होगा 6-2 into 180 तो 4 into 180 यानी की 7.2 तो ऐसे हम किसी भी polygon के interior angle का sum निकाल सकते हैं It is equal to N-2 into 180 यह formula कहीं के use हो जाता है तो हमें याद रहे हैं sum of interior angles of any polygon is N-2 into 180 ठीक exterior angle अभी तो हम बात कर रहा है interior exterior angle क्या होता है अगर हम किसी भी triangle की side को क्या करें extend कर ले तो वो दूसरी side के साथ जो angle बना रहा होता that is known as exterior angle जिसे मान लोग A B C तो अगर मैं इस side को extend कर दूँ B to C तो यह जो दूसरी side है AC के साथ जो angle बना रहा है this angle is exterior है ऐसी अगर मैं इस side को extend कर दूँ AC को तो यह जो side के साथ angle बना रहा है that is exterior है लेकिन यह दोनों जो extend हुई भी side है यह angle exterior है एक side extend होके जो दूसरे side साथ बनाता है that is known as exterior angle ठीक है exterior angle का समझो होता है that is equal to sum of remote interior यानि यह अगर एक exterior angle है तो इसका जो sum है it will be equal to किन दो interior angle के बराबर होगा remote यानि जिनसे यह touch नहीं हो रहा है A और B तो इसकी value हो जाएगी angle A plus angle इस exterior angle की value हो जाएगी यह इस वाले angle से तो touch कर रहा है angle C से किस से touch नहीं कर रहा angle A plus angle ऐसी अगर मैं इस side को extend कर दो तो यह जो दूसरी side है इसी दो एक्स्टीर एंगल इसकी value कितनी होगी इस exterior angle किन दो एंगल के संगे बराबर होगी किन दो एंगल के बराबर होगी यह के साथ तो है यह कुछ तो A के बराबर A तो नहीं आएगा जो एक्स्टीर एंगल इस प्रूसरी आएगा तो एक्स्टीर एंगल जो होता है इस अलवेज इक्वल तू समफ रिमोटेंटीर एंगल को भीकाजेए जो उसके साथ नहीं है जो जो एंगल Sum of all exterior angle is 360 degree इस triangle में जितने भी exterior angle बनेंगे सबका sum क्या होगा 360 तो जितने भी polygon होतें convex मतलब तो उनका हमेशा sum क्या होता है 360 degree तो यह triangle के लिए नहीं है सिर्फ triangle के लिए नहीं है जितने भी convex shape के polygon होते है Convex shape कैसा होता है Convex polygon को होते हैं जिसमें कोई भी angle 180 degree से बढ़ा नहीं होता है यानि सारे एंगल के ओते हैं 180 से छोटे होता है तो ऐसा polygon जिसमें कोई भी angle 180 से बढ़ा नहीं है इसको हम convex quality one कहते हैं तो ऐसे case में जितने भी exterior angle होते हैं सब तर सम हमेशा कह रहता है 360 यानि triangle है तब भी sum of exterior angle 360 quadilateral है, pentagon है, hexagon है हर case में sum of exterior angle कितना आ रहेगा इस होते हैं तो यह दो तीन जो formula है हमें याद रखने है interior angle के लिए यह होता है formula sum of interior angle exterior angle हमेशा कितना होता है 360 और कोई एक exterior angle निकारना है तो it is equal to sum of remote interior angle तो यह यह तीन formula याद रखने हैं sum of interior angle n minus 2 into 180 degree sum of exterior angle 360 degree sum of any exterior angle is equal to sum of remote या opposite entity याद रहेंगे कीन formula यह एंगिल से related है interior और exterior है अब उसके base पे देखो कोईशन किस तरी के साथ है geometry के कोईशन जो होते है वो खोड़े से tricky होते हैं कभी कभी बीच में हमें कुछ construction वगारा खुट सा कभी पड़े तो अगर AB is equal to CD AD is equal to CD यह दोनों साइड आपस में equal है equal to BC और यह भी equal है and angle BCE is equal to 96 BCE यह angle है 96 degree What is the measure of angle DBC DBC यानि Yen इसकी value क्या होते है यह पूछना है खीक है question के लिए रहे 3 side equal देदी एक angle दे रहा है BCE 96 तो वो दूसर एंगल कुछ रहा है DBC तो देखो यह दोनों side equal है इस triangle में ADC में तो अगर इसे हम मान ले X तो यह angle भी कितना हो जाएगा X side angle opposite to equal side is equal यह दो opposite sides है जो कि equal है तो इसके जो opposite angle है वो भी क्या होंगे लिए यह भी X यह भी X यह भी X ठीक जो आपस में एक बड़ है अब इस triangle के लिए देखो CDB में यह जो angle है this one यह ADC का exterior angle है this angle angle CDB is exterior angle to triangle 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 CAD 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 triangle का exterior angle है इसकी value कितनी हो जाएगी प्रेट अपस में इसके बराबर होगा इसकी value कितनी हो जाएगी रेट क्या है अब क्या है यह अपस में इक्व एक्व एक्स प्रेट अब क्या है यह और यह आपस में और इक्वल है तो इस अंगल की वेन वी कितनी वाजाएगी नहां तक के लिए जो थिवरम उसके हैं सम अप्स्टेडियर एंगल इपल तो सम अपोज़ इंटेरियर एंगल एंड एंगल अपोज़ इपल साइट सा रिखाए अब यह बड़ा ट्रेंगल देखो ए बी सी यह ट्राइंगल है देखो ए जिसका देखो एकस्टीरियर एंगल इसकी वेल्यू है 96 और इसकी अपोज़िट जो इंटीरियर एंगल है यह एकस है और यह कितना है फॉएकस 96 और इसकी डिग्री किसका एककब हो जाएगा 3X 3x, so this is exterior angle it will be equal to sum of opposite interior x plus 2x 96 degree is equal to 3x x is equal to 32 degree लेकिन हम से पूछा क्या है, angle dbc dbc, dbc के value है 2x angle dbc will be equal to 2x32 यानि कितना होगे 64 degree जमेटरी वाले वोशन है, वहीं फिगर्स में हमें निकालना परता है आगे पीछे धूँद के ही, क्या हो सकता है जैसे देखो यह है, EFC is 120 degree EFC यानि इस वन, इस एंगिल is 120 degree तो इसकी value बताओ क्या होगी एंगिल a plus b plus d इसकी value जाओ एक कोई straight line अगर होती है straight line पर कितना angle होता है यह angle कितना होता है इस तरीके से पर्पेंडिकुलर होती है तो यह angle कितना होता है 90 यह 90 होता हो पूरा ही हो जाता है और पूरा circle कितना हो जाता है 360 तो एक straight line हमेशा 180 degree बनाती है अब यह देव को यह जो line है BC यह एक straight line है तो अगर यह angle 120 है तो यह कितना हो जाएगा यह एंगिल कौन साइए एप यह कितना एंगिल को होता है 60 यह बढ़ पूर्टी है तो यह 60 बचाए तो यह 60 बचाए तभी को 180 होगा प्रॉयक ने ऐसी लेको यह जो line है DE यह एक straight line है ना 120 है तो यह जो एंगिल बचाए यह भी कितना होगा 60 degree ठीक है होगा यह दोनों 60 60 हो गए अब देखो यह है एंगिल बी और यह है इदर एंगिल डीप प्रॉप कर रहा हूं है अब यह जो एंगिल है इस वन एंगिल यह क्या है इस ट्राइंगिल का exterior एंगिल है तो इस एंगिल एकी वेल्यू कितनी होगी यह इस ट्राइंगिल के लिए क्या है exterior एंगिल है इस ट्राइंगिल के लिए तो इसकी वेल्यू कितनी होगी एंगल बी प्लस 60 एंगल बी प्लस इस एंगल की वेल्यू कुती होगी यह किस्वाले ट्राइंगल के नहीं एक्स्टिडियर एंगल है एंगल बी प्लस 60 अब यह पूरा एक क्वाडिलेटरल है A E F C इन पॉर्डिलेटरल A E F C पॉर्डिलेटरल के सारे इंटिरियर एंगल का सम कितना होता है अभी हमके पीशे पढ़ाता है पॉर्डिलेटरल के सारे इंटिरियर एंगल का सम कितना होता है 360 एंगल A प्लस एंगल E प्लस एंगल F प्लस एंगल C मिलके कितना होगा? 360 डिगरी. अग एंगल A ऐसी रहने देते हैं. एंगल E की जगा लिख सकते हैं. एंगल B प्लस 60 डिगरी. एंगल F की वैटी हमें देरा की है. और एंगल C की वैटी हो जाली. एंगल D प्लस 60 यह सब मिलके कितना है? 360 तो एंगल A plus angle B plus angle D. इसकी वैल्यों कितनी आती है? 60 plus 120 plus 60 यह जानी की 240. 360 में से 240 मिलके हो जानके स्टाइड आएंगे तो इसकी वैल्यों की वैल्यों की एंगल A plus angle D plus angle D is equal to one या answer है. चीक? तो इसकी वैल्यों की वैल्यों की वैल्यों की वैल्यों का पता चली? की sum of all interior हुआ जी सम बंदे लिए तीन होने सिव मितए कीड में तो वने 572 घॉरे के सब्सक्राइप 180 तो एंगल में जैसे relation है ऐसे side में भी relation है कि किसी भी triangle के अंदर sum of 2 side has to be greater than the side याई अगर हम ऐसे side ले जिसमें कि कोई भी 2 side का sum किसीरी side से छोटा हो जागगा तो कभी भी वो triangle नहीं गनेगा जैसे मालनों अगर हम ले रहा है 4, 6 और 10 क्या ये 3 साइड मिलके ट्राइंगिल बना सकती है ये 3 साइड मिलके कभी भी ट्राइंगिल बना रहा है माल लो अगर मैंने बेस ले ली 10 सेंटिमेटर अब मैं यहाँ 4 सेंटिमेटर लूँ और ये चाहूं ये ऐसे करके मिल जाए 6 सेंटिमेटर तो ऐसा कभी भी नहीं होगा क्योंकि 4 और 6 तो मिलके ही 10 बनेगा तो ये यहीं पर ही आएंगी इसी लाइंग जोपर कभी भी ये ट्राइंगिल बना सकता ये ट्राइंगिल तभी बनेगा जब 2 साइड का सम कोई भी 2 साइड ले दे उसका सम हमेशा कीसरी साइड से ज़ादा होगा जैसे ये दे रहाएंगा 3, 5, 9 क्या ये मिलके ट्राइंगिल बना सकती है तो अगर मैं 9 प्लस 5 करूँ ग्रेटर देन 3 ये सही है 3 प्लस 9 करूँ ग्रेटर देन 5 ये भी सही है बट 3 प्लस 5 ये लेस देन 9 देगा यानि 3, 5 और 9 की अगर मैं लेंख ली तो कभी भी ट्राइंगिल नहीं बनेगा किसी भी ट्राइंगिल के लिए हमेशा क्या होना चाहिए सम आफ एनी 2 साइड शुट भी ग्रेटर देन दा फर्ट साइड अभी हम ट्राइंगिल बना चाहिए ठीक ये याद रखना है कि ट्राइंगिल में हमेशा इसकरी को सब्सक्राइब और इसी से एक और प्रॉपर्टी आती ही कि डिफ्रेंस बेट्वेट्वें तू साइड इस ऑन्वेश लेंगा दो साइड का अगर हम डिफ्रेंस ले तो वो भी क्या होना चाहिए थर्ट साइड से कमने लिए अब इसके बेस पे जैसे कोशन देए बैसरी साइड का हो अगर तो देखो पहले तो बात क्या है 4 प्लस 7 4 प्लस 7 इस 11 तो तीसरी साइड हमेशा क्या होगी 11 से जादा होगी या कम होगी जादा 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 जेख अभी फ्योरम हमने क्या पड़िती है Sum of 2 Sides Always greater than 3rd Sides किनी भी 2 Sides का Sum तीसरी साइड से जादा होगी जादा होगी तो यहां 2 Sides का Sum है 11 तीसरी साइड 11 से जादा होगी या कम तीसरी साइड गोगों के Sum से छोटी होगी जादा है तीसरी साइड 11 से कम होगी जादा है यानि जो थर्ड साइड है अगर A को 4 माल लेते हैं B को 7 तो C की वेल्यू 11 से कम होनी चाहिए और इंटीजर होनी चाहिए तो क्या हो सकती 12345678910 इन में से कुछ भी हो सकती इतनी इंटीजर में पहली रिलेशन से तो यह पता चाहिए आप चलियर यहां तक तो क्या होगा तो पहली चीज़ हमें पता चल गए साइट के हिसाप से लेस देन 11 होनी चाहिए अब देखो दूसरी बड़ी साइट की है 7 तो अगर हम C की वेल्यू कुछ भी लें तो 4 प्लस C यह भी हमेशा क्या होना चाहिए 7 से जादा यह एक साइट तो 4 है दूसरी साइट हमें नहीं पता C मान रहा है तो इन नोनों का सम 7 से बड़ा होना चाहिए यानि C शुट भी ग्रेटर देन 3 इस से हमें रिलेशन क्या पता चलिए C शुट भी ग्रेटर देन 3 यानि यह वेल्यू भी नहीं हो सकती तो C के कितनी वेल्यूस हो सकती है कितनी वेल्यूस हो सकती है खाओ मैनी वेल्यूस पूछा था 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो 7 different values उसे, different integral values उसे, हमने एक ही theorem को यूस की आए, कि sum of two sides should be greater than the third side. चीक है? यह साइज पर question इस तरीबिट आ जाते हैं, कभी कभी. अब जैसे यह कह रहा है, three sides of a triangle are given by x minus one this and this. Find a range of values that x can include. यह तीन साइड है, यह मानलो a है, यह b है, यह c है. तो हमें क्या करना है? सिंपर तीन condition check करनी. a plus b c से बढ़ा होना चाहिए, b plus c a से बढ़ा होना चाहिए, और c plus a b से बढ़ा. कोई भी दो साइड के सम्द, इसरी साइड से बढ़ा होना चाहिए. तो a plus b मतलब x minus one plus 2x minus four. यह किस से बढ़ा होना चाहिए? 4x minus 14. तो यह आजाएगा, 4x minus five should be greater than 4x minus five. 3x को इदर ले आते हैं, तो यह हो जाएगा, plus 12 वाद इस seven greater than 4x minus five. तो seven should be greater than eight. इसका मतलब x should be less than seven. पहली value क्या आ रही? x less than seven. अब b plus c, इन दोनों को सम करो. 2x minus four plus 4x minus four. यह किस से बढ़ा होने चाहिए? a से. x minus one से बढ़ा होने. इस से simplify करेंगे, तो यह हो जाएगा, 6x minus 16 should be greater than x minus. इसका मतलब है, 5x should be greater than, यह इदर आएगा, तो हो जाएगा 15. यहनि, x should be greater than three. simple inequality इसे इसे बढ़ा होने. and third is c plus a greater than b. c plus a, यानि की 4x minus 12 plus x minus one should be greater than b. 2x minus two. यह जागा, 4x plus x, 5x minus 13 should be greater than 2x minus four. इसका मतलब हों गया, इसका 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 इसका, दल लियाएंगे, 3x greater than, यह दल जाएगा तो 9, यह तो बही आ रहा है, x greater than, तो range के आउ सकती, जो allowed है, 3 से तो बड़ा हो, बड़ 7 से छोटा हो, यह आज है, this is the range, यह तो triangle की side वाला, तो बस यह relation आपको याद रहना है, sum of two sides should be equal to, यह greater than the third side, बहुल भी नहीं, greater होना चाहिए, अब area of triangle के formula क्या क्या होते है, first is, area is equal to half base into height, तो base into height हम कोई सी भी ले सकते हैं, बट normally हम क्या होता है, जो horizontal यह जो नीचे ऐसे होती है, इसको base level होती है, और यह जो perpendicular distance है, this will become height, तो अगर कोई ऐसा triangle है, ABC, तो हम इसका लिख सकते हैं, area of triangle, ABC is equal to half base into height, तो यह इस वाले triangle का area, similarly इस वाले triangle के लिए, हम दोनों को मिला के लिखे के लिए तो यह बन जाए, right angle triangle का area कितना होता है, right angle triangle का area के लिए यूज़ करते हैं, हम half base into height, यह base होती है, हम half base into height, इसको हम पूरे बढ़े triangle के लिए भी ऐसे यूज़ करते हैं, तो बेस normally हम किसी भी side को ले सकते हैं, बट अगर कोई horizontal side ने रखी तो उसको use करना जाद ही थी, और जिसको भी हम base लेंगे, height क्या होगा, perpendicular distance from opposite vertex to this side, जैसे इसको अगर मैंने base कहा है, तो height यह हो जाएगी, अगर कोई triangle ऐसा है, इस तरीके से, मैं इसको base कह रहा हूँ, this is base, तो height क्या हो जाएगा, इस base से लेके इसके opposite वाला बढ़े, बस धिहान रखना है कि जिसको भी हम base कह रहे हैं, अगर कोई triangle स्पॉर्म मैं मैं इसे base कहा रहा हूँ, तो height क्या हो जाएगा, यहाँ से लेके इसके opposite वाला बढ़े है, ज़रूरी नहीं कि base नीचे वाली, कोई औरिजॉंटल हो तब ही हम रे सकते हैं यह फार्मॉला जन्रल में है बस धिहान रखना है कि जिसको भी हम बेस कह रहे हैं उससे पर्पेंडिगुलर डिस्टेंस मेजर करेंगे उसके अपोजेट वर्टेक्स तर वो कहलाएगा अजिके अरियाफ ट्रेंगिल का यह फार्म यह अंडरूट A s NATS is. This formula कि हम कहते हैं, Heron's formula. यह तब use होता है जमएं पिसी भी ट्रेंगिल की sides पता होती है, सबसे पहले हम निकालते हैं semi parameter s. Semi means half, Half Parameter Half parameter क्या होता है? पेरिमीटर हो जाएगा तीनों साइट का सम डिवाइड बाई इस इस नोज एस एरिया इस एकोल टू हो जाता है अंडरूट सब कुछ अंडरूट में है S इंटू S माइनस A S माइनस B S माइनस तो अगर हमें किसी भी ट्राइंगल की तीन साइट पता है कोई से भी ट्राइंगल हो चाहिए स्केलिन हो इकोलेटरल हो राइट एंगल हो कुछ भी हो यह फार्मूला सकति इसमें लग जाता है बट क्योंकि इसकी कैल्कुलेशन कॉम्प्लिकेटेड है कि माइनस है और फिर स्क्वाइर भूट भी है तो हम शॉटकट जूबट है कि अच्छा राइट एंगल ट्राइंगल है तो हाफ बेसिक तो हाइट कर दो इकोलेटरल है तो उसका फार्मूला लिए लिए इस तरी में सा कर दो ठीक है जैसे इस पर क्या पॉश्चन हो सकते हैं कि इनर ट्राइंगल ए बी-सी ए भी दे रहा है बी-सी दे रहा है और एसी दे रहा है फाइंडल लेंथ ओप उल्टिट्यूट एडी और स्वाइड बी-सी यह नहीं कोई एक ट्राइंगल है ए बी-सी ए भी है 35 बी-सी है 24 एसी है 55 तो बताव लेंथ ओफ ऑल्टिट्यूट अल्टिट्यूट क्या होता है एडी और बी-सी इस पॉइंट बी ओल्टिट्यूट कहते हैं हम कोई भी वर्टेक्स है पर्पेंडिगुलर लाइंड रोप यह एडी है यह पर्पेंडिगुलर लाइंड वी-सी और वी-सी इस ओल्टिट्यूट इस जमेट्री के जो टर्म्स आ रहें यह याद रखना पर होगी ओल्टिट्यूट मीज्स इसी भी साइट के हम एक पर्पेंडिगुलर लाइंड रोप करकर तो इसकी लेंड निकाल गी है एडी की वैल्यू कितनी होगी तो कैसे कर सकते हैं इसको मान लेते हैं एज एक ट्राइंगल है एबी सी इसका एरिया हम दो तरीखे से निकाल सकते हैं एक इससे निकले गए एरिया हाफ बेस इंटू हाइट तो बेस अगर मैं बी सी ले ले लेगा है तो हाइट क्या हो जागई है यह ओल्टिट्यूट एक तो इस तरीके से फार्मूला एरिया का सकता है और दूसरा क्या हो सकता है के रोंस फार्मूला एस इंटू С-A, S-B, S-A इन दोनों को अगर हम इक्वेट करें तो हमें ए डी की वैयूमेंट है एक फार्मूला हमने हाफ बेस इंटू हाइट से रखा और एक एरिया निकाला हमने इससे कर दोनों को एक्वेट कर दिया तो हमें आंसर मिल जाने चाहिए तो यह हमें करना पड़ेगा थोड़ी कैपुलेशन है क्योंकि रूट बगएर आए तो हमें वो सॉल्ट करना पड़ेगा इससे अप्रपेंट युद्ध से अधियों तो मिल पायतों को रहे है यह नहीं हमें यह नहीं पता कि यह में पॉइंट है यह ओके अगा पता होता तो सब्सक्राइब लग जाता फिर लग जाता क्योंकि आल्टेट्यूड यह फोड़ा पढ़ेंगे नियां कि पर्पेंटिकुलर बाइसे क्या होता है और मेडियर और इस तरीके से करना पड़ेगा यानि हम क्या करेंगे हाफ बेस इंटू हाइट यानि कि हाफ बेसे स्ट्टिफोर इंटू हाइट इस एच इपल टू अंडरू सेमी परिमितर कितना हों गया 35 प्लस 53 प्लस 24 दिवाइट वाइट थी अपॉल 7 और 112 वन चैरी 4 और 5 9 और 2 11 56 आजा रहा एक एक नहीं बार इव जागड़ 56 इंटू 56-8 ये 35-56 इस 21 और माइनस 24 इस 32 और माइनस 53 इस पूरे स्क्राइर रूट से अच्छा है इसको पेर वाइस कुछ बना लो जैसे 8 इंटू 7 इंटू 7 इंटू 3 इंटू 8 इंटू 4 इंटू 3 एक 7 का पेर बन गया एक 3 का बन रहा है देखो एक 8 का बन रहा है इन सब को बाहर निकाल वह यह 4 है तो इसमें से 2 बाहर आ जाए इस एक्वल टू 8 इंटू 7 इंटू 3 इंटू 2 इस इस इक्वल टू 1 इंटू 24 इंटू 8 इंटू 24 इंटू 8 इंटू 24 से यह कैंसेल एच की वैली हो जायगी टू इदर आजाएगा सब इवेच इन्टू तू इन्टू इन्टू यानि की टूटीएट इटीदे गई वैल्य तो हमने दो तरीशे से एरिये लिखे है और उन्तो इट करके एज की वैली में का जा जाएगा ठीक है तीसरा फार्मूला होता है आर इंटु एस एरिया ओफ ट्राइंगल इस आर इंटु एस अब यह आर क्या है स्मॉल आर से शो होता है इन रेडियस और एस इस सेमि पहेंटर अभी जो यूस किया है तो देखो इन रेडियस अभी अब मता देते हैं क्या होता है तो नॉर्मली इस फार्मूले का यूज जो होता है एरिया ओफ ट्राइंगल के यह तो बहुत ही कम होता है बट इससे हम यूज करते हैं तो फाइंट इन रेडियस इन रेडियस किसे कहते हैं जैसे यह दिया रखा पइली ईंगील हो गितैन इंगिल ट्राइंगिल है कि c't अ में इसमें हमें निकालना है कर पेंटी कूलर साइट स्विंग 3 जिए ऐसे इंग कर दो कि की ए इस पूरे ट्राइंग्ल के अंदर हो तीनोंसाइड को टच कर रहा हूं ऐसे सरक्ल को हम कहते हैं हम तो इसका radius निकालना है जो इक और के सका को ने मिल उसकंड डाएंब नियूँ तो यह जो फार्मूला ध है यह जालतार इन्सरकी अगर हाना कंड़ दो पwnून है उसके समय होता है तो अरिया ऑफ ट्रैंगिल आंगल ट्रैंगिल है तोah मुला क्या हो जाएं का हाफ बेस इंटू है इक्वल टू आर इंटू एस सेमी पैरेमीटर सेमी पैरेमीटर के लिए हमें तीसरी साइट बता होगी चाहिए तो यह याद रख लो पाइथावोरस ट्रिप्लेट अगर थी और फॉर है तो हाइपोटेनियूस कितनी होगी हाइपोटेनियोस कितनी होगी है हाइपोटेनियूस के वजी कितनी होगी है अगर यह तीन और चाहट है तो यह है कि हाइपोटेनियूस स्कुएयर करें हम थी स्कुरेर प्लस फूर स्कुरेर निकाले लेकिन यह याद होने पिरिये प्लाइब हो रहे स्ट्रिप्रेट थरी फॉर है तो यह हमीशा क्या होगा फाइब तो यह हो जाएगा आर इंटु सैनी पेरेमीटर का मतलब थरी प्लस प्लस फाइब दिवाइब वाइब तो यह इस केस में हम यूज करें नॉर्मली एरिया निकालने में यह यूज नहीं होता है दो फार्मूले और हैं यह हम कलकी किरास में पढ़ेंगे ट्रिग्नोमेट्री कुछ टॉपिक ट्राइंगल का भी करेंगे और कुछ ट्रिग्नोमेट्री का भी करेंगे उसमें यह हमें पता चले गई साइन थीटा वोगेरे से हम कैसे निकालते हैं लास्ट फार्मूला इस ABC by 4R capital R से हम शो करते हैं circum radius एक होता है in radius एक होता है circum radius कि अगर कोई triangle है इसके बहार vertices इसको touch करके circle बना है this circle is known as circum circle एक in circle होता है एक circum circle इसका जो radius होता है इसको हम capital R से शो करते है area of triangle is form में भी हम लिख सकते है ABC 3 साइट upon 4R तो ये भी area से जादे use होता है circum radius नहीं तो ये हमारे 5 फार्मूले थे area of triangle के लिए अगर से इसको पोशिचन गयते है B divides AC in the ratio 3 to 2 तो G divide कर रहा है AC को 3 to 2 यानि अगर ये 3X है तो ये कितना है 2X find the ratio of areas of triangle ABD ABD BCD BCD and ACD ACD तो इसका हमें जैसे area नहीं काँए तो हम क्यासे करेंगे इसे देखो इस triangle को लेते है N triangle ABD तो हमें पता है area is equal to half base into height तो देखो height तीनो ट्राइंगिल की height same है किसी भी triangle को ले लो आप सब की height की आए same है तो सब के area का ratio किस पर depend कर रहा है हमकी base की length पर तो area of triangle ABC S2 area of triangle BCD का हो जाएगी base BCD BC or area of triangle AC It will be equal to ratio of their basis Base के बराबर हो जाएगी half base into height सब की height same है height height के turn cancel half half के सब में से cancel तो किसके corresponding है सब की basis AB base 3X BC base 2X और AC हो जाएगा 5 यानि किस ratio में हैं ये सारे एक बिल तो सारे areas 3 is 2, 2 is 2, 5 3 is 2, 2 is 2, 5 3 is 2, 2 is 2, 5 3 है सीधे formula ये फार्मूला ये उस किया half base into height height, height सब की सेम है, half वाला फेक्टर सेम है, तो तीनो ट्राइंगल का जो area होगा वो किस पर depend कर रहा है उनकी base का बेस का ratio हमें शुरू में दे रहा है 3 is 2 है पहले triangle का 3, दूसरे का 2 और पूरे बढ़े triangle का 3, 2 is 5 इस ratio में देन बीपीटी फियोरम बीपीटी फियोरम होगी अगर parallel lines है तो उनके intercept के होते ही होगा यानि ये parallel line है एक line मानलो ये है L1, L2, L3 ये क्या parallel lines है तो अगर parallel line को कोई कट करती ही उसकी line जिसम कहते है transversal के इंका जो intercept यानि AB अपॉन BC इन सबका ratio क्या रहेगा आपस में ये parallel line के बीच में अगर कोई line ही ने कट करती है तो ये जो बीच में लेंट आती है इन सबका ratio हमेशा क्या होगा इन सब्सक्राइब करती है तो ये जो बीच में लेंट आती है इनका रेशो सारी ऐसी लाइन के लिए सेंगा रहेगा इनका आपस में रेशो क्या होगा इन सब्सक्राइब करती है तो ये जो बीच में कोई line कट करेगी उनके जो इंटरसेक्ट है यानि बीच में जो लेंट आ रहे है ये कट के वो हर लाइन के लिए जो रेशो लेले तो वो सेंगा यानि अगर ये length है 6 और ये है 3 तो अगर ये 8 है तो ये कितनी हो जाएगी ये अगर इसकी half है तो ये भी इसकी half होगी यानि कितनी हो जाएगी वैली तो अगर ये सिर्फ 4 है तो ये कितनी हो जाएगी ये पैरलल लाइन के बीच में अगर कटा हुआ तो वो सेंगा इसी को हम यूज करते हैं कभी कभी ऐसे ट्राइंगिल दे दिया जाता है और कहते हैं कि इसके पैरलल हमने यह लाइन की चीची तो ये जो इंटरसेप्ट है ये आपस में क्या होगे इकर जिए अगर ये ए बीसी ट्राइंगल है और बेस बीसी के पैरलल लाइन हमने यह पिछी एकस वाइस है तो अब यह जो एकस अपॉन बी एकस है ए माई कि इक्वल टू एवाई अपॉन वाई लाइस तो ट्राइंग्ल के पॉरम में ऐसी जूट्ट इस कहा था कि प्रॉल लाइन के पीछ में कोई लाइन आ रहे है ट्रांस्वर्सल तो उसके इंटरसेप्ट के उपर से नहीं होता हुआ वेल्यूस देखो सेम नहीं है, जो जादे इंकलाइन होगी उसकी लेंट जादा होगी, जो इसकी सीजी स्ट्रेट लाइन होगी उसकी लेंट कम होगी, बट इनका रेश्यो सेम हो, जिस बेसिक प्रोपोर्शनल टी थेओरन ये बीपिटी, अब जैसे ट्राइंगिल ए बीची में क्या देराका, D and E are two points on A, B and B, C. A, B पर point है D, B, C पर point है E. Such that A, D is to D, B, या अब आब देराका, 2 upon 1 and B, E upon E, C देराका, 3 upon 2. A, D upon D, B is 2 is to 1 and B, E upon E, C is 3 is to 1. इस परण को देरा मोठ किना फाइं डरेशो फेरियाद उफ ट्राइंगिल ABC एंडी को एबीसी बड़ा ट्राइंगिल एंड चोटा था इनका रेशू पूछ रहा है आगी हमने बीपीटी पड़ी है तो बीपीटी का कुछ यूज करेंगे इसमें अई कि क्या कर सकते हैं उसमें हमें निकालना है एडिये का लेशो एडिये सी अपाउन एरिया उप्राइंगिल दी जी एडिये हो जाएगा देखो बेस इंटू हाइट ले जाते हैं त्राइंगिल एडिये की बात करें उसकी हाइट है हाइट वन इडिये इकवल टू हाफ अब अबी इंटू हाइट वर आफ बेस इंटू हाइट लेए पूरे ट्राइंगिल बड़े वाले की एडिये अपाउन यह हो जाएगा हाफ बी यह छोटा ट्राइंग जिसकी बेस किया है डी इंटू करें दो एच श्वाले हाइट है थो हाफ से हाफ जित्थ अधू एबी अपाउन बी यह यह इदितना हो जाएगा एभी इस टोटफ है एग तो अब क्या बचा है एच वान अपाउन है एच वन अपाउन एच टू निकालना है अब जड़ा थोड़ा सा देखो यह इमेजिनेशन होता है जमेटरी में यह वी पॉइंट है एक लाइन जा रही है इनिक लाइन यह वी पॉइंट है और इसे एक लाइन जा रही है यह इस अगर आप यह अगर हम यहां पे सोच लेए कि यह कुछ पैरलर लाइन पास हो रही है मालो इन पॉइंट से और यह एक वन एक टू कैसी है स्ट्रेट लाइन है यहां से हाइट ले रहे है इस तरीके से यह पूरा कितना है एक वन और यहां तक कितना है है एक टू तो पैरलर लाइन से जब पास होती है तो यह जिस रेशो में होंगे उसी रेशो में एक वन एक टू होगा तो बी-ई कितना दे रखा हैं यह चीज कितने दे रहा कि थी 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 जी यूँनिट तो यह कितना है वन यूणिट तो ऐच वन और एच वन और एच टू कर इशो कितना है यह वन हो जाएगा तोटल है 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 यहां से यहां पर फोर इस तो थी तो इस विल बिकम फोर अपॉन हमें क्या मिला इस रेश्व में है यह फोर इस दू वन यह बस हमें यहां पर एक थोड़ा सा यह सोचना था कि अगर यह पैरलल आइना पर जीम कर लो हुआ है यह एक ट्रांसवर्सल है और यह सीदे सीदे है इस तरीके से यह सिर्व इतना हैं है यह पूरा एंच वन रटी और वन इंट के रेश्व में है तो टोटाल हो जाएगा और फोर यूमिट और है एच टू राइड की थी है एच वन अपॉन एच टू हूंगे फोर पॉंट है यह बीपिटी का हम रहे हैं यहां यूज दिया नाव एक कॉमन जो बहुत यूज होते हैं चार्ट टर्म ओल लाइन फोर पॉर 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 पॉंट कौन कौन से पहली लाइन है मीडियन किसे कहते हैं लाइन जोइनिंग द वर्टेक्स एंड मिड पॉंट ऑफ द अपॉजिट साइड यानि किसी ट्राइंगिल को अगर हम ड्रॉ करें ए बी सी और मालों बी वहारा वर्टेक्स से बी से हम ऐसी लाइन ड्रॉ करते हैं जो इसकी अपॉजिट साइट को मिड पॉइंट पे टेच करती है यह इसका मिड पॉइंट है तो इस लाइन विल बी नोन एस मेडिया यह चार वर्ट जरह अच्छा सा समझ को बार बार जमेंटरी में यह आते हैं मीडियन का मतलब क्या है अपोजिट वर्टेस से हम ट्रॉ कर रहा हैं और किसको जॉइन कर रहे हैं मिड पॉइंट ऑफ दे साइट तो इस इस अ मेडिया एक ट्राइंगिल में कितनी मीडियन हो सकती है एक ट्राइंगिल तरी हम सी से ड्रॉ कर सकते हैं कि अपोजिट मेंट को बस यह याद रखना है यह हमेश्चा मीडियन है तो मिड पॉइंट को ही ट्रेंगिल इस वी तो ऐसे तीन मीडियन मीडियन इस लाइन जोइनिग दे वर्टेक्स एंड मिड़ पॉइंट ऑप दव अपोलिए था पर्पेंडिकुलर बाइसेक्टर और पैंडिकुलर बाइसेक्टर बाइसेक्टर वही डिवाइड करना इक्वल पाड़ और साथ में क्या है पर्पेंडिकुलर भी है यह प्यूएट दे ऑपने घून पेंडिकुलर टू दे साइड एंड भाइसेक्टिंग देुएसेक्टिंग अगरेिये से करेगा है रखेंटे को फ़ैक करेंगी यहिए विपन टॼे करेंगी हो साथ साथ में क्या होगा फ्रपेंडिकुलर गीदियर सिर नांटे डिग्री न स् इसमें क्या चीज़ हमें याद रखनी है इसमें हमें याद रखना करें यहाद जाए उल्तित्यूद है ईडी तो यह पर्पेंडिकुलर होगा यह पार्टट इक्कुल हो या नहीं हो यह कोई ज़रूरी नहीं है जाए ज्थ् पोडिट्यूड की क्या के लीशन है यह पर्पेंडिकुलर होगा होगा अब यह हो भी सकता है कि उसे इकोल पार्ट में डिवाइट करता है या नहीं भी करता है बट इस बीपर्पेंडिकुलर है एंड लास्ट एंगिल बाइसेक्टर जो की एंगिल को डिवाइट करता है तो यह चार लाइन्स हमें याद रखनी हैं अब तो जैसे एक ट्राइंगिल है एबी सी इसमें एफ क्या है ऑल्टी तो आल्टीट्यूट के साथ कंडिशन क्या है यह हमेशा क्या होगा पर्पेंडिकर है इकोल पार्ट में कर भी सकता है नहीं भी कर सकता है वह ऐसा जरूरी नहीं है बट जरूरी condition क्या इत विल भी परपेंडिकुलर दी ए क्या है परपेंडिकुलर वाइसेक्टर तो परपेंडिकुलर वाइसेक्टर देखो ये शोर है ये 90 डिग्री भी है और ये इसके मिड़ पॉइंट में भी है ठीक लेकिन ये जरूरी नहीं कि मर्टेक्स से पास हो परपेंडिकुलर वाइसेक्टर के साथ क्या कंडिशन है वो परपेंडिकुलर भी है बाइसेक्टर भी है बट जरूरी नहीं कि वर्टेक्स से पास है एड है मीडियन, इस इस मीडियन, मीडियन के साथ कंडिशन क्या है, इट विल आलवेज पासे स्थरों मिड़कॉर्ट, बट यह पर्पेंडिकुलर हो यह नहीं हो यह कोई जरू भी है, एड यह एजी जो शो कर रहा है, एजी इस एंगिल बाइचाटर, इसका काम क्या है, इस एंगिल को दो पार्ट में डिवाइड करना, यह कहीं से भी पास हो सकता, तो चारो लाइन में फर्क समझ में आ रहा है, मीडियन अगर है, तो इट विल पास थ्रों वर्टेक्स, यस, मीडियन हमेशा कहां से पास होगी, वर्टेक्स से, पास थ्रों मिड पॉइंट अफ से भी पास होगी, yes, but perpendicular to side not necessary, मतलब हो भी सकता है और नहीं वीव करता है, लेकिन median के साथ जो must recognition क्या है, vertex से पास होगी, जो भी side है उसके opposite vertex है, और चाहोगा, mid point of side को touch करें, परपेंडिकुलर by sector के साथ क्या है, passes through vertex, not necessary, पास कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है, but must condition क्या है, mid point से पास होगा, yes, और परपेंडिकुलर होगा, yes, इसे डाइग्राम से भी होगा, पर दिखर है, D, E, perpendicular by sector है, परपेंडिकुलर भी है, और mid point से भी पास होगा, but vertex से पास नहीं हो रहा है, altitude, passes through vertex, yes, परपेंडिकुलर, yes, but passes through mid point, हो भी सकता है, और नहीं भी हो, इनों में difference, clear हो रहा है, clear है, clear हैंगे, confusion तो नहीं होगा, इन तीन वर्ड में, gradient क्या होती है, vertex से पास होती है, और side के mid point से पास होती है, परपेंडिकुलर हो भी सकती है, नहीं होती है, ok, अल्टिटिट्टूड पर्पेंडिकुलर होगा, वर्टेक्स से पास होगा, बट पूइंट से पास होगी हूं हो भी सकता है, निए अधिक लेंग्वेज में हम कभी कभी जैसे औल्टिट्टूड दिला जो कि पूचा की पाइट अगोरा, तो ऑल्टिटूड था पर्पेंड अब बस इनको थोड़ा सा डिटेल में मीडियन मीडियन क्या है वर्टिक्स से कहां पास होती है मिड़ पॉइंट पर तो A से D अगर मीडियन है तो D will be the मिड़ पॉइंट अगर B से E मीडियन है तो E will be the मिड़ पॉइंट C F मीडियन है तो F will always विल बिया मिड़ पॉइंट यानि ये साइड आपस में सब क्या होंगी ये इसका हाफ होगी ये इसका हाफ ये इसका हाफ होगी तो ये तीनो साइड मिड मिड पॉइंट में ब्रेक हो रहे जाए तुम तीनो मीडियन जहां पर मिलती है उस पॉइंट को हम कहते है क्या नाम है उसका Centroid Centroid is the Concurrency मतलब Concurrent Point यानि सारे Point of the Medians इसको हम रिप्रेजेंट करते है Capital G Centroid किसका Point होता है जहां से किसी भी ट्राइंगल की तीनो मीडियन पास होती That is known as Centroid ठीच है Centroid किया होता है जहां से किसी भी ट्राइंगल के तीनो मीडियन पास होती है अब ये मीडियन की कुछ प्रॉपर्टी होती Each median divides the triangle into two areas Area of triangle AAD is equal to area of triangle AAC यानि median क्या करती है इस है दो equal parts में Divide करते है किसी भी triangle को दो equal parts में Equal मतलब area के sense किसी भी triangle के अगर median पास हो रही है तो दोनों साइड आपस में इरिया में क्या हो जाएंगी एक और नेक्स सेंट्रॉइड डिवाइट से पास हो रहे ही इस जी सेंट्रॉइड क्या होता है हर मेडियन को तू इस तू वन के रेशो में डिवाइट करता है यह थोड़ा सा पॉर्डिनेट जमेटरिम में भी आएगा यही चीज कि यह क्या करता है तू इस्टू वन डेशो यानि अगर एडी मीडियन है तो जो वर्टेक्स वाली साइड है यह कितने यूनिट होगी तू यूनिट और यह जो साइड वाली साइड है यह किसमी हो यानि-एगी इस तू जी इपूल टू टू तू इस्टू एटू यह हर मीडियन के लिए अगर बी मीडियन ले तो यह जो वर्टेक्स वाली साइड है यह कितने रही है तू यूनिट और यह अधर आधर वाली साइड हही डी आदर आपन हो पढ़ा है यूनिट यानि बीज x 2g x 2 पेली प्रोपर्टी मीडियन क्या करती है ट्रैंemin को लो एक पन पार्ट में डिवाईड से करती है वुजरी प्रोपर्टी संट्र führen क्या करता है मीडियन को 2 to 1 के रेशो में डिवाईड सिवह बड़ी वाली स्टाइट फांस होती है जो की vertex के close-up vertex के close-up side two unit और लाकी part one unit और third ये theorem है ab square plus ac square इसमें कि ये side है a, b, c और a से d जा है media तो AB square और AC square यह median है तो इसकी जो vertex की दोनों side है उनके square का sum will be equal to twice of खुद median की length plus half of this side इन दोनों का sum यह आपस में equal है यह direct theorem use हो जाती है जो हमें से याद रखना है length of side of triangle are 21, 13 and 32 find the length of the median drawn to the longest side तो किस तरीके से triangle बनेगा मालो यह longest side है तो longest side कान सी हो गई 21, 13, 32 यह कितनी हो गई 32 यह 21, यह 32 तो कहरा है length of median निकालो drawn to the longest side तो इसकी length पूछ रहा है AD की length क्या होगी तो सीधे यह theorem यूज होगी AB square जो median है जिस side पर median है उसकी value नहीं आती बाकी दोनों side आती है 21 square plus 13 square is equal to 2 times median की length x मान लेते है x square plus bd half of this median इसे क्या करता है दो part में divide करता है तो यह length कितनी हो जाएगी bd पूरा BC 32 है तो bd कितना हो जाएगा 16 it will be equal to 16 square 21 square is 441 13 square is 169 you get 2x square plus 16 square is 256 256 to the 500 square we are get 2x square is equal to 441 plus 169 610 minus 512 610 minus 512 98 2x square is equal to 98 x square is equal to 49 x is equal to 7 median की length इतनी आगे 7 जो भी unit नहीं हो जाएगी नहीं लिखना का तो 7 चोड़ लेते है 7 unit चिगे theorem याद रख लेनी median के लिए कभी कभी उसे करता है median की प्रॉपर्टीज equal area में डिवाइड करती है median जिसक्वाइड पे मिलकी centroid centroid median को डिवाइड करता है तो इसने वक्ते रिशो में vertex वाली साइड बढ़ी होती है और तीसरी ये थेवाइड है next है angle bisector angle bisector कोई अगर triangle है a b c एक जो angle है इसको bisect करते वे एक line की जो angle b के angle को bisect करते वे angle c के angle को bisect करते वे ये जिस point पर मिलते हैं इस इस नोन एस इन सेंटर इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं capital I तो इन सेंटर के होता है को कौन करेंट पॉइंट होता है किसका angle bisector जहां भी angle bisector meet करते हैं इस point is I इस I से हम एक ऐसा circle draw कर सकते हैं जो कि इस पूरे triangle के अंदर आई रहे हैं इस I को सेंटर मानके ऐसा triangle draw किया जा सकता है जो कि इस circle की sides को touch करेंगा और उसके अंदर रहे हैं ऐसे circle को हम कहते हैं in circle और इसके radius को हम कहते हैं in radius जिसरा हम small r सुशन हो जो भी फार्मूले में हम दो पढ़ाता है small r into s वो यह आ रहे हैं यह जिस point पर सारे angle bisector meet कर रहे हैं वहां से अगर हम central लेके एक circle बनाए तो ऐसा circle बनाए जा सकता है जो की inside को touch करेंगा और इसके अंदर रहे हैं the common point on three angle bisector i is at an equal distance from each of the three sides it is possible to draw a circle which is tangential to all the three sides उसको बक्षच करके अंदर यंदर रहे हैं this circle is known as in circle because it lies in the triangle and point i is called in center in circle कहा से बता है angle bisector जहां पर लिए और इसकी property क्या होती angle bisector divides opposite side in ratio of edges inside यानी a b upon a c अगर यह in circle है तो यह क्या करेगा किस ratio में divide करेगा a b upon a c is equal to b d upon d c is equal to b d upon d c इसकी property है चीक है a b upon a c is equal to b d upon d c आप कोस्यों के दे रहे हैं A, B, C is a scalene triangle, scalene means, तो कैसा triangle है, सारे एंगल और साइट जा लाग है, तो हमें दे रहा, A, B 18, यह A, B है 18, B, C 12, and A, C 15, यह जो लीचे A, C है, that is 15, B, D, and C, E, are angle bisector, यह B, D, angle B का bisector बनाया, और यह C, E, angle C का bisector बनाया, lying on A, C, and A, B, if P is the intersection of the angle bisector, यह किस पॉइंट के आखे मिल रहा है, P पर, find the ratio, C, P is to P, C, P is to P, इसका ratio पूच रहा है, तो हम देखते हैं, हम यह triangle लेखे, पे हैं, देखो, अभी हमने क्या थी और पड़ी थी, उसके हिसाब से, बड़े triangle में नहीं लगेगा, छोटे triangle में जाना पड़ाएगा, B, C, E, इस triangle की बात कर रहा है, B, C, E, यह जो triangle है, B, C, E, इसमें यह angle by sector है, तो angle by sector किस ratio में divide करता है, अभी हमने पड़ाता, B, C, upon B, B, C upon B, E, will be equal to, C, P upon P, E, यह जाएगा, यह जाएगा ratio, B, C upon, B, E, will be equal to, C, P upon C, अब देखो B, C, तो हमें पता है, 12, बड़, B, E, नहीं पता है, क्योंकि यह A, B, हमें पता था, फूरा 8, तो अभी हम इसे equation बन बान के नोड़ी चाहते है, यह जाएग्ल्स में लगा सकते हैं, किस ट्राइंगल में लगा सकते हैं, यह जामेट्री में कुद ही ढूनना पड़ेंगे तुश्चिए, कि आँ, अ, अब अगर पूरे बड़े ट्राइंगिल में ना रहा है B C A B C A में एक और एंगल बाइसेक्टर है BC की वेल्यू है 12 AC की वेल्यू है 50 B E और E B की हमें नहीं पता तो और देखों क्या लगए की थे और हम This upon this 12 by 15 Is equal to This upon this B E upon E So B E upon E गया आजाएगा 4 by 5 So B E की लेंथ नहीं पता सकते हैं कितनी होगी यह 4 by 5 के रिश्यो में डिवाइड हो देगी Total length है 18 So यह कितनी होगी 8 Total is 9X 9X is equal to 18 So X की value 2 So यह कितना होगी 8 Yes So B E की value पता चल गई हमें 8 यह हमें चाहिए था इसमें हम गर हम रखते हैं तो B C हमें पता है 12 B E is 8 तो हमें पता चल जाएगा CP upon P E के रेश्यो पे खिरी इसमी आंसर हो जाएगा खिरी इसमी यह एंगिल बाइसेक्टर के बेस पे इनसेंटर बनता है उसका यह प्रॉपर्टी है और दोस इन प्रॉपर्टी इसके कोई कुश्चन हमारे से नहीं है पर्पेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ साइड इस लोन एस सर्कमसेंटर यानि किसी भी ट्राइंगिल के अगर हम पर्पेंडिकुलर बाइसेक्टर बना रहे हैं तो वो जहां पर मीट करेंगे इस बिल बी दे सार्कमसेंटर यानि को ट्राइंगिल है A B C तो BC का perpendicular bisector मानलो इस तरीके से लिए यह line है AC का perpendicular bisector मानलो यह line AB का perpendicular bisector मानलो यह line यह जरूरी नहीं देखो perpendicular bisector vertex से pass current ऐसा कोई जरूरी नहीं दो यह जिस point में मिलेंगे This is the circumcenter तो circumcenter ऐसा point होता है जिससे अगर मैं यह radius ले लूँ और एक circle draw करूँ तो क्या होगा vertex से pass होते वह बनेगा और this radius is known as circum radius जिससे हम show करते ही capital R तो circumcenter is the concurrency point of perpendicular bisector जिससे हम show कर रहा है capital तो circumcenter किसका concurrent point होता है किसका meeting point होता है तीनो side के perpendicular by sector तो यह जो होता है center A से भी equal distance पर होता है B से भी और C से भी this is the radius circum radius तो इसको लेके हम एक circle draw कर सकते है which pass through ABC and this is called circumcircle because it circumscribed triangle के बहार आता है और इस center वो पर हो जाते है circumscript तो median से बना था क्या बना था centroid angle by sector से बना था in center और perpendicular by sector से बना circumscript तो इसकी सीधे property के होती है angle at the center of circle is twice the angle formed as the circumscript B O C is equal to two times angle तो सी नहीं है बस क्या होता है B O C ये जो angle है ये इस angle का double होगा ये अगर angle x है तो ये कितना हो जाएगा 2x ये circle वाले chapter में हम पढ़ेंगे और ये property है बस इस में right angle triangle के लिए important है right angle triangle अगर हम बनाए इस तरी के उसे तो अगर हम इसका perpendicular bisector बनाते है तो ये जो circle आएगा it will be the circumscript circumscript center जो होता है हमेशा क्या होता है mid point of hypotenuse ये जो भी hypotenuse है हमेशा इसके कहां पर होगा mid point बनाए तो कोई भी right angle triangle का hypotenuse का mid point होता है that is circumscript circum radius is half the length of hypotenuse circum radius क्या होगी half of length of hypotenuse क्योंकि अगर ये circum center है तो हम इस radius को लेकर draw कर सकते है circle ऐसे pass हो तो this will be equal to यानि ये length भी हमेशा क्या होगी this length this obb इसका circle है तो obb इसका circle है तो obb इसका circle है तो median will be always equal to half of hypotenuse ये right angle triangle के एक property कभी काम आ जाती है ये length कुछ लेता है कभी कभी जिसकी length बताओ इस length will be equal to half of the hypotenuse जो भी hypotenuse है उसका half ये length को जिसकी तो ये circum center है and last is altitude altitude means किसी भी vertex से हम opposite side पे क्या बनाते है परपेंडिक पर इसको हम कहते है altitude ऐसे जितने भी altitude होंगे तीन ही होंगे altitude ये जिस point पर meet करते है जिसको हम edge से represent करते हैं and it is known as ortho center ortho center क्या होता है concurrency point of altitude जिसकी बस एक छोटी सी property क्या है angle formed by a side of the triangle at the ortho center and the vertex angular supplement यानि इसकी जो side है तो अगर हम angle formed by a side of triangle at the ortho center ये जो ortho center है इस पर कोई भी side जो angle बनाती है और उसका vertex angle दोनों क्या होते हैं आपस में supplemental यानि अगर मैं angle ये ले लेता हूं this is vertex vertex angle और ये जो ओर तो इसकी जो आप में गया होते है आप है और ये ये आपस में क्या होंगे supplement यानि angle बी-ए-च-सी प्लस दिंगिलेंस बने तो ये खेरिक की important इसमें से रिलेशन नहीं है मेली मेडियन पर ज्यादा कोश्चन रहते हैं और रेडियस ऑफ सरकम सेंटर रेडियस ऑफ इंसेंटर पर आ जाते हैं तो यह ट्राइंगिल का कुछ हमने पार्ट किया है कुछ कल की ग्लास में लिए हो तो यह पूरा बेसिक कॉंसेट है तो जमेटरी में बहुत जादा कॉंसेट होते हैं यह तो पहले से जमेटरी अच्छे से पढ़ लगी हो तब जल्लियत भी कवर हो जाते हैं अब आपको देखना है कि ने एक्जाम के पॉंट आप यू से क्या क्या इंपॉर्टेंट है तो अगर एक्जाम पॉंट आप यू से अब देखें तो बेसिक कॉंसेट का तीन कैसे टाइप के ट्राइंगिल होते हैं यह बेसिक कॉंसेट का समॉफ और इंटिरियर एंगिल यह याद रखना है पहली थ्योर्म इस पर कॉश्चंग यह और कहीं ने कहीं गुपालिजाती है सम ऐ इंटिरियर एंगिल आप ये याद गफना है यह काम आता है एक्सटीर एंगिल हमेशा 360 होता है और opposite to sum of opposite interior angle के बराबर होता है, किसी भी exterior angle यह important है, इस पर question पर ही है, side of triangle इस पर आ जाता है question, फिर तीन side देके कि ऐसा possible है या नहीं, या फिर इस form है, कि तीन side है, x के term में बताओ x की क्या value हो सकती है, यह important है, area of triangle इस form में use होते ही है, हाफ based into height और यह around इस form नहीं है, इन दोनों के combination के जैसे यह question है, ऐसे कभी आ जाती है, यह important है, यह सिर्फ तब यूज होगा जब आपको in radius निकालना होगा, अभी हम दो पढ़ा ना, in radius नहीं, r into x, और यह last formula 5, यह अगर circum radius निकालना है, बीपीटी पे based question आते हैं, और यह सिर्फ concept wise पे, क्या चीज़ median होती ही, क्या perpendicular bisector, क्या altitude, इसमें भी सबसे important, median वाली property ही, तो median क्या होती ही, इसका concurrent point centroid के लाता है, equal parts में divide करती, to equal area में divide करती ही, median, centroid क्या करता है, median को divide करता है, twist to one के ratio में, बड़ी वाली side, vertex की तरफ की होती ही, दूसरी side, छोटी होती ही, और यह, eplonious theorem, यह important, बाखी angle bisector किसे कहते हैं, angle bisector से मिलके in center बनता है, perpendicular bisector से मिलके circum center बनता है, इससे हम बना सकते हैं triangle, यह कभी कभी circum center of right angle triangle के लिए use हो सकता है, बाखी altitude को खुला के और सकते हैं, आज की class में concept जाना के, exam point of view से इतना important मिले थे, छोटी छोटी theorem की, लेकिन कल की class में हम दो important topic पढ़ेंगे, एक तो पढ़ेंगे similarity of triangle, जिसको question आते हैं, और फिर trigonometry, उसको तो आते ही हैं, यह सिर्फ basic concept building के लिए था, कल वाली class जाना important है, जिसमें हम similarity of triangle भी पढ़ेंगे, और trigonometry भी पढ़ेंगे, ठीक है, culture class जाना मारा, बहुत important topic है तो, okay पिर, class and करेंगे, कोई question? सार, yes sir, sir, DI कब से start होगे? DI's के बाद, से start पेंखे? छामिया के तो नहीं है, Mup शायद बढ़ जाए, Okay, thank you, Allah आपले कर दो कर दो